Welcome guys, आपका फिर स्वागत है एक नई क्लास के साथ, और जिसमें आज हम बात करने वाले हैं हॉर्टिकल्चर का लेक्चर नंबर सेकंड। जैसे कि हम बात कर रहे थे, याद रखिएगा हॉर्टिकल्चर से संबंधित ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को, तो जिसका पार्ट नंबर सेकंड आज हम क्लियर करेंगे, ठीक है। और इसमें याद रखिएगा सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रखा गया है जो कि आपको एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। जो प्रीवियस ईयर्स के जो एग्ज़ाम हैं उनमें आपको ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, इसलिए याद रखिएगा सभी क्वेश्चंस को आपको एक बार ज़रूर देख लेना है, ठीक है। साथ साथ आपको कमेंट सेक्शन में बताते रहना है कि इनका राइट आंसर होगा क्या। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे ताकि आने वाली सभी वीडियोस आपको नोटिस साथ साथ मिलती रहे, ठीक है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कॉमन सा क्वेश्चन याद रखिएगा कि बगीचा लगाने हेतु सबसे उपयुक्त विधि कौन सी होती है। तो यहाँ पर याद रखिएगा सबसे उपयुक्त विधि मतलब याद रखिए एक साधारण अर्थ है उसको ही यूज़ किया जाता है बाग लगाने के लिए। तो कौन सी विधि होती है? आयताकार होती है, वर्गाकार होती है, पंचभुजाकार होती है, फिर त्रिभुजाकार होती है। जल्दी से आप बता सकते हो यहाँ पर कि सबसे उपयुक्त विधि कौन सी मानी जाती है। तो याद रखिए अगर हम बात करते हैं साधारणतः तो जितने भी यहाँ पर याद रखिएगा जो भी किसान हैं जो क्या करते हैं बगीचा लगाते हैं, तो सामान्यतः याद रखिएगा वर्गाकार विधि, जिसमें क्या होता है याद रखिएगा पौधे से पौधे और कतार से कतार की दूरी क्या होती है, दोनों सेम होती है, दोनों समान होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन, मतलब वर्गाकार विधि, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि त्रिभुजाकार विधि में वर्गाकार विधि की अपेक्षा कितने प्रतिशत कम पौधे लगते हैं। यहाँ पर याद रखिएगा कम पौधे लगाए गए हैं, मतलब याद रखिएगा एक हम ले रहे हैं चार पौधे, एक में हम ले रहे हैं तीन पौधे। तो कॉमन सी बात है, अगर मान लीजिए कोई हम चार पौधे ले रहे हैं, एक विधि में हम तीन पौधे ले रहे हैं, तो तीन पौधे में तो कम रहेंगे, लेकिन कितने, यहाँ पर यही तो क्वेश्चन पूछा गया है। याद रखिएगा जब भी अगर मान लीजिए आपको हेक्टेयर नहीं देता है तो वो पर हेक्टेयर के अकॉर्डिंग ही माना जाता है। तो यहाँ पर बात की गई है कि मान लीजिए एक हेक्टेयर में आप वर्गाकार विधि से कर रहे हो और एक हेक्टेयर में आप त्रिभुजाकार विधि से कर रहे हो, तो इन दोनों के जो पौधे होंगे इनमें कितना अंतर आएगा, कितना परसेंट का अंतर आएगा, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हो पंद्रह परसेंट का, एटी टू परसेंट का मतलब बयासी परसेंट का, फिफ्टी परसेंट का मतलब पचास परसेंट का, इलेवन परसेंट मतलब ग्यारह परसेंट का। तो यहाँ पर आपको क्या लगता है, तो यहाँ पर याद रखिएगा आप आसानी से बता सकते हो इसको। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, याद रखिएगा डी ऑप्शन, मतलब याद रखिएगा वर्गाकार विधि की अपेक्षा जो त्रिभुजाकार विधि है इसमें 11% कम पौधे लगाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि उद्यान लगाने की कौन सी विधि में पंक्ति से पंक्ति की दूरी अधिक रखी जाती है। क्या पूछ रहा है, पंक्ति से पंक्ति की दूरी अधिक रखी जाती है। अब याद कीजिए जब भी हम मान लीजिए कोई मेथड पढ़ते हैं, ठीक है, आपके जितने भी जो मेथड है उनमें आपने पढ़ा होगा कि एक विधि होती है जिसमें क्या होता है, पौधे से पौधे और कतार से कतार की दूरी दोनों सेम होती है, लेकिन एक विधि ऐसी होती है जिसमें याद रखिएगा क्या होती है, कतार से कतार की तो दूरी सेम होती है, लेकिन पंक्ति से पंक्ति, सॉरी पौधे से पौधे की दूरी तो सेम होती है, लेकिन याद रखिएगा जो पंक्ति से पंक्ति की दूरी ये क्या होती है, अधिक होती है। तो कौन सी विधि होती है, अब यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर वाला जो मेथड है या फिर नीचे वाला जो मेथड है। अब नीचे वाला तो हो गया, इसमें दोनों सेम है, मतलब ये तो है वर्गाकार विधि। लेकिन आपको यहाँ पर क्या पहचानना है कि जो ऊपर वाला मेथड है, मतलब इसमें कतार से कतार की दूरी याद रखिएगा अधिक है, पौधे से पौधे की दूरी सेम है। तो जल्दी से बताएंगे, आप डायग्राम देख सकते हो यहाँ पर, तो ये कौन सा मेथड है आसानी से बता दोगे सभी। याद रखिएगा ये होता है आयताकार विधि, जिसमें क्या होती है, पंक्ति पंक्ति की दूरी अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया ढाई हेक्टेयर क्षेत्रफल में संतरा के लगभग पौधों की संख्या कितनी होती है। ठीक है, तो अब यहाँ पर याद रखिए ये क्वेश्चन आपके लिए है, थोड़ा सा आप भी प्रिपरेशन कीजिए। इसका मैं फॉर्मूला आपको बता देता हूँ आपको कैसे ज्ञात करना है। जैसे कि मान लीजिए कोई प्लांट पॉपुलेशन हम ज्ञात करते हैं तो उसका सूत्र क्या होता है, सबसे पहले हम क्षेत्रफल लिखते हैं, उसके बाद में हम यहाँ पर लिखते हैं उसकी दूरी, उसकी स्पेसिंग। मतलब जैसे कि मान लीजिए खजूर की कितनी होती है, आठ इंटू आठ होती है, ऐसे आपको यहाँ पर ज्ञात करनी है। याद रखिए संतरा की क्षेत्रफल आपको यहाँ पर दे रखा है ढाई हेक्टेयर। पहले हम फॉर्मूला कंप्लीट कर लेते हैं। हाँ, यही इसका फॉर्मूला है कि क्षेत्रफल बटा स्पेसिंग। ओके, तो आसानी से याद रख लोगे कि क्षेत्रफल बटा स्पेसिंग। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ढाई हेक्टेयर आपको दे रखा है, क्षेत्रफल में आपको रखना है ढाई हेक्टेयर। अब ढाई हेक्टेयर कितने मीटर स्क्वायर होता है, एक हेक्टेयर में याद रखिए दस हज़ार मीटर स्क्वायर होते हैं, तो दो हेक्टेयर में कितने हुए बीस हज़ार, ढाई में कितने हुए पच्चीस हज़ार। तो ऐसे आप इसको कैलकुलेट करोगे और उसके अकॉर्डिंग आपका राइट आंसर याद रखिए यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने उनमें से आ जाएगा। तो जिसका आता है जल्दी से वो कमेंट सेक्शन में बताए कि सर जी हमारा इसका राइट आंसर आ चुका है। ठीक है, चलिए जब तक हम नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया कि सघन पौधरोपण हेतु कौन सी विधि अपनाई जाती है। क्या पूछा गया है, सघन पौधरोपण के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है। तो यहाँ पर याद रखिए सघन, अगर हम बात करते हैं सघन की, मतलब क्या कर रहे हैं, सघन रोपण कर रहे हैं। सघन का मतलब होता है ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट को हम ग्रो कर रहे हैं। तो वह कौन सी विधि है जिसमें सबसे ज़्यादा पौधे यहाँ पर लगाए जा सकते हैं। तो पहले हम मेथड देखेंगे सभी कि एक होता है त्रिभुजाकार, एक होता है पंचभुजाकार, एक होता है वर्गाकार, एक होता है आयताकार, एक होता है षट्भुजाकार। ऐसे बहुत सारे मेथड्स होते हैं जैसे कि कंटूर विधि हुआ, लेकिन यहाँ पर केवल हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि आपको ऑप्शंस में दे रखे हैं। तो आयताकार वर्गाकार की अपेक्षा अगर हम बात करते हैं सबसे ज़्यादा जो सघन रोपण करेंगे इन मेथड्स के अकॉर्डिंग, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा। आपके सामने ऑप्शंस है, इनके अकॉर्डिंग ही आपको बताना है। तो यहाँ पर याद रखिएगा जो हम सबसे ज़्यादा जो सघन कर सकते हैं, सबसे ज़्यादा जो पौध ले सकते हैं वो पंचभुजाकार से ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि याद रखिए वर्गाकार की अगर बात करेंगे तो वर्गाकार में सामान्यतः पौधे रखते हैं, तो इससे कम कितने होते हैं, ग्यारह परसेंट कम पौधे होते हैं त्रिभुजाकार में। ठीक है, आयताकार में होंगे तो सही, लेकिन इससे भी कम होंगे, वर्गाकार से आयताकार में भी कम होते हैं। ठीक है, और वर्गाकार से याद रखिए पंचभुजाकार में क्या होता है, लगभग दुगने पौधे होते हैं, लगभग दुगने पौधे होते हैं। मतलब अगर मान लीजिए यहाँ पर सौ पौधे हैं तो यहाँ पर याद रखिए पंचभुजाकार में लगभग मतलब वन नाइन्टी या वन एटी पौधे होंगे।
यानी कंप्लीट दो परसेंट नहीं होंगे, दो गुने नहीं होंगे, लेकिन लमसम दुगने पौधे इसमें लगाए जा सकते हैं। तो इसलिए हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंचभुजाकार, जिसे हम क्विंकन्स मेथड के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि पंचभुजाकार विधि में पूरक पौधे का सबसे अच्छा उदाहरण कौन सा है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि पूरक पौधे का सबसे अच्छा उदाहरण कौन सा है। पहले हम ये जानेंगे कि पूरक पौधा होता क्या है। तो यहाँ पर याद रखिए, पंचभुजाकार की अगर हम बात करेंगे तो पंचभुजाकार, ठीक है, वैसे होता ही याद रखिए ये क्या है, वर्गाकार का ही रूप होता है, लेकिन इसमें क्या होता है कि एक पौधा हम बीच में ले लेते हैं। क्या करते हैं, चार पौधे तो लगाए जाते हैं, लेकिन इनके बीच में एक और पौधा ले लेते हैं, तो इस पौधे को ही याद रखिए आप पूरक पौधा कहते हैं। क्या बोलते हैं, जो बीच में जो पौधा लिया जाता है जिसे हमें अतिरिक्त आय प्राप्त होती है, उसी को हम याद रखिए आप पूरक पौधा बोलते हैं। इंग्लिश में इसे फिलर प्लांट बोला जाता है। इंग्लिश में इसे क्या बोला जाता है, फिलर प्लांट बोला जाता है। अब यहाँ पर यही पूछा गया है कि मान लीजिए जो आप फिलर पौधा ले रहे हो, पूरक पौधा ले रहे हो, सबसे अच्छा एग्जाम्पल कौन सा है? तो याद रखिए सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वो होता है पपीता होता है, और पपीता के बाद में केला होता है। इसके बाद में याद रखिए आप फालसा होता है। जैसे कि मान लीजिए दोबारा से देख लीजिए कि पूरक पौधों का सबसे अच्छा उदाहरण पपीता है, उसके बाद में केला, फालसा, ये होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा इनको, सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि मृदा सरण को रोकने हेतु उद्यान लगाने की कौन सी विधि सबसे उपयुक्त है। क्या करना है आपको कि मृदा सरण को रोकना है, तो आप किस विधि का चुनाव करोगे, षट्भुजाकार का, समोच्च विधि का, मिडो विधि का या फिर त्रिभुजाकार का। यहाँ पर उद्देश्य याद रखिएगा, मृदा सरण को रोकना है, न कि आपको पौधे उगाना है। मृदा सरण रोकना चाहिए, आप किस विधि का चुनाव करोगे? तो कॉमन सी बात है, याद रखिए हम कंटूर विधि का प्रयोग करेंगे, क्योंकि इसमें कंटूर विधि के विपरीत पौधे लगाए जाते हैं। ठीक है, जिससे क्या होता है, जो मृदा सरण ये रुक जाता है, मतलब जो सामान्यतः होता है उससे कम होता है। ठीक है, इसलिए इसका right answer second option. Next question यहाँ पर आपको पूछा गया है कि सेक्सुअल विधि उद्यान लगा की कौन सी विधि को कहा जाता है। तो यहाँ पर याद रखिएगा एक कॉमन सा उपनाम पूछा गया है कि किस विधि को सेक्सुअल विधि के नाम से भी जाना जाता है, मिडो विधि को, पंचभुजाकार को, षट्भुजाकार को या फिर कंटूर विधि को। तो यहाँ पर याद रखिएगा, आप चाहो तो बता सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर याद रखिएगा जो सेप्चुअल मेथड है, याद रखिएगा ये षट्भुजाकार को ही बोला जाता है। जो हेक्सागोनल मेथड होता है उसी को याद रखिएगा सेप्चुअल मेथड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि एक सामान्य परिवार में सब्जियों की आवश्यकता की पूर्ति हेतु लगभग कितने क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है। क्या पूछा गया है, एक सामान्य परिवार आपको पूछा गया है, उसके बारे में पूछा गया है कि सामान्यतः उसे अगर मान लीजिए सब्जियों की आवश्यकता पड़ रही है तो वो किचन गार्डनिंग करेंगे। क्या करेंगे, वो किचन गार्डनिंग करेंगे, मतलब आसपास के क्षेत्र जो हाँ, उसका जो खाली पड़ा क्षेत्र है वहाँ पर क्या करेंगे, वो सब्जियों की खेती कर लेंगे। लेकिन अब एक कॉमन सा परिवार है मान लीजिए, तो उसके लिए कितनी आवश्यकता होगी, कितने क्षेत्रफल की आवश्यकता होगी, वो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है।
क्वेश्चन समझ आ गया? तो अब आते हैं हमारे क्वेश्चन की ओर, मतलब इसके राइट आंसर की ओर। एक परिवार के लिए कितने क्षेत्रफल की आवश्यकता होगी? तो यहाँ पर याद रखिएगा, अगर हम बात करते हैं एक परिवार, तो एक परिवार को जो सामान्यतः आवश्यकता होती है वो होती है ढाई सौ मीटर स्क्वायर की, 250 मीटर स्क्वायर की उसे आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है सघन सब्जी बागवानी किसे कहा जाता है? सघन सब्जी बागवानी किसे कहा जाता है? तो सघन, सघन का मतलब क्या होता है? अभी हमने जाना था रोपण विधियों में सघन क्या होता है, जिसमें अधिक से अधिक पौधे लगाए जा सकते हैं या फिर बिल्कुल पास से पास पौधे लगाए जा सकते हैं। अब याद रखिएगा, अगर अधिक पौधे होंगे तो बिल्कुल पास पास रहेंगे, अगर मान लीजिए कम पौधे होंगे तो वो क्या होंगे, दूर दूर होंगे, कॉमन सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सघन की, मतलब जिसमें पौधे क्या हैं, बिल्कुल पास पास है। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं कि इसको अन्य नाम से किस नाम से जाना जाता है। तो याद रखिए, इसे हम जानते हैं मार्केट गार्डनिंग के नाम से, क्योंकि मार्केट गार्डनिंग है मतलब आसपास का क्षेत्र में हमें क्या करना है, जो भी हम मान लीजिए फल या सब्जी ले रहे हैं उसको आसपास के क्षेत्र में भेजना है, नहीं कि दूर के क्षेत्र में। अगर दूर के क्षेत्र में आपको भेजना है तो आप ट्रक गार्डनिंग यूज़ करोगे, और इसको हम बोलते हैं विस्तृत खेती। क्या बोलते हैं? विस्तृत खेती। किसको? ट्रक गार्डनिंग को। क्योंकि इसमें क्या होता है कि पहले खेती की जाती है, उससे जो भी प्रोडक्शन हमें प्राप्त होता है फल या सब्जियाँ, वो लंबे दूरी तक ट्रकों के माध्यम से भेजी जाती है, इसलिए इसे ट्रक गार्डनिंग के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि ट्रक सब्जी बागवानी कौन सी भाषा का शब्द है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन याद रखिएगा कि जो ट्रक गार्डनिंग, अभी हमने जाना ट्रक गार्डनिंग, या आपको पूछ सकता है ट्रक सब्जी बागवानी, ये किस भाषा का शब्द है? कॉमन सा वर्ड है, जल्दी से बताइए। इटालियन होता है, ग्रीक होता है, फ्रेंच होता है या लैटिन होता है? तो यहाँ पर याद रखिए, अगर हम बात करेंगे ट्रक गार्डनिंग, तो ट्रक गार्डनिंग होता है फ्रेंच भाषा का शब्द। किस प्रकार होता है? फ्रेंच भाषा का शब्द होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि सामान्य वातावरण से भिन्न वातावरण में सब्जियाँ उगाना क्या कहलाता है। क्या पूछा गया है? सामान्य वातावरण से भिन्न वातावरण, मतलब याद रखिए, अगर मान लीजिए ऐसा सीजन चल रहा है, अभी मान लीजिए रबी ले रहे हैं, लेकिन रबी ना लेकर हम क्या कर रहे हैं, खरीफ को ले रहे हैं, बल्कि सीजन नहीं है हमारे पास, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, खरीफ ले रहे हैं, लेकिन क्यों? या फिर ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। याद रखिए, जो ग्रीन हाउस खेती की जाती है उसका यही टारगेट होता है कि जिसका सीजन नहीं है उसी की खेती करना। तो इससे हमारा ही बेनिफिट है। मान लीजिए कोई किसान है वो खेती कर रहा है तो उसका ही बेनिफिट होगा, क्योंकि उसे एक्स्ट्रा अर्निंग उससे प्राप्त होगी। अगर मान लीजिए कोई ऐसा मान लीजिए, अगर मान लीजिए आप कोई खरीदोगे कुछ में, मान लीजिए जैसे कि टमाटर है, टमाटर के सीज़न में तो आप उसे कम कीमत पे देखोगे, लेकिन जब उसका सीज़न चला जाएगा तो क्या होगा, वही टमाटर याद रखिए चालीस की जगह अस्सी के बेचेगा, ठीक है, अस्सी का मिलेगा और आप फिर भी उसे खरीदोगे। तो बिल्कुल जो भी उसे बेच रहा है उसको तो एक्स्ट्रा अर्निंग मिल रही है ना, उसी से मिल रही है। वो टमाटर की खेती कर रहा है, लेकिन क्या कर रहा है, सीज़न को थोड़ा सा कन्वर्ट कर रहा है। याद रखिएगा, इसे हम बोलते हैं ग्रीन हाउस खेती। अब ग्रीन हाउस का उद्देश्य क्या है, इसके अकॉर्डिंग हम बात करेंगे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग, तो इसे हम बोलते हैं याद रखिए वेजिटेबल फोर्सिंग। वेजिटेबल फोर्सिंग का मतलब क्या है, जिसका सीजन नहीं है उसी की खेती करना। या फिर कॉमन से ही बात करूँ तो सामान्य वातावरण से भिन्न वातावरण में सब्जियाँ उगाना ही वेजिटेबल फोर्सिंग कहलाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि तैरने वाली सब्जियाँ भारत के कौन से भाग में उगाई जाती है। कॉमन सा वर्ड है, याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर जो डल लेक है वहाँ पर की जाती है। तो इसका राइट आंसर भी क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। ठीक है, तो कॉमन से वर्ड है ये, इनको याद रखा करो, कभी भी क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे टाइफा घास सब्जी बागवानी की कौन सी विधि में प्रयुक्त की जाती है। तो यहाँ पर याद रखिए जो टाइफा घास होती है ये होती है पानी में। किस में होती है ये याद रखिए घास, टाइफा घास ये होती है याद रखिएगा पानी में। मतलब इस पर जो खेती करेंगे हम वो फ्लोटिंग गार्डनिंग हो गई, पानी में तैरती हुई खेती। देखिए कभी, अभी स्लाइड तो है नहीं, वैसे याद रखिए जो डल लेक होती है कश्मीर में उसी में ये टाइफा घास होती है, उसी पर खेती की जाती है। ठीक है, पानी में जो खेती की जाती है वो क्या की जाती है, टाइफा घास। जो टाइफा घास होती है उसे ये सरफेस प्रदान करती है और इसी पर खेती करते हैं। तो इसको ही याद रखिएगा, क्या बोला जाता है, फ्लोटिंग गार्डनिंग बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि ट्रक सब्जी बागवानी विधि किसे कहते हैं। अभी आपको बताया था, याद रखिएगा ट्रकों के माध्यम से अगर हम भेज रहे हैं तो कहाँ पर भेजेंगे, पास तो हम भेजेंगे नहीं बल्कि दूर के क्षेत्र में भेजेंगे। तो, तो दूर के अगर क्षेत्र में हम भेज रहे हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हम उसकी खेती करेंगे, और वो भी कैसी, सघन तो नहीं करेंगे, आराम से करेंगे, खूब जगह है हमारे पास, ठीक है, बहुत दूर भेजनी है, ख़राब नहीं होनी चाहिए हमारी सब्जी, तो हम क्या करेंगे, ज़्यादा दूरी उस पर रखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हम क्या करेंगे, विस्तृत खेती करेंगे, ना कि सघन खेती करेंगे। सघन खेती करेंगे तो हम क्या करेंगे, बिल्कुल आसपास का जो क्षेत्र है, मान लीजिए हमारे 10 किलोमीटर के दायरे में कोई ऐसा मार्केट है जहाँ पर हम उसका सेल कर सकते हैं। कोई भी आप ले रहे हो, कोई भी सब्जी ले रहे हो जिसकी सेल कर सकते हो तो आसानी से आप ले सकते हो सघन खेती। लेकिन आसपास अगर मान लीजिए आपके पास मार्केट ही नहीं है तब आप क्या करोगे, बिल्कुल आप याद रखिए व्यापक या विस्तृत खेती आप करोगे। ठीक है, तो उसी के बारे में यहाँ पर हम चर्चा कर रहे हैं कि ट्रक सब्जी, तो ट्रक का हम यूज़ करेंगे याद रखिए व्यापक या विस्तृत खेती के लिए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, स्ट्रॉबेरी का प्रवर्धन किसके द्वारा किया जाता है। तो स्ट्रॉबेरी है, कॉमन सा वर्ड याद रखना, स्ट्रॉबेरी है, स्ट्रॉबेरी रनर्स, स्ट्रॉबेरी रनर्स किसे किया जाता है इसका प्रवर्धन, प्रोपेजेशन रनर्स के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है, याद रखिएगा उत्तरी भारत में आम का व्यावसायिक प्रवर्धन किस विधि के द्वारा किया जाता है। याद रखिएगा आम की अगर आप जब भी बात करोगे एक मेजर आपकी क्रॉप है और इससे क्वेश्चन आपको हर एक एग्जाम में देखने को मिलते हैं। इसमें क्या होता है याद रखिए विनियर ग्राफ्टिंग में हम यूज़ करते हैं, इनार्सिंग में हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर यही क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर आपको स्पेशली कोई क्षेत्र पूछा है उत्तरी भारत, अगर आपको इसका प्रोपेजेशन करना है, इसका प्रवर्धन करना है तो आप किस विधि का चुनाव करोगे? ऑप्शन आपके सामने है stone grafting, veneer grafting, whip grafting या फिर टी कलिकाइन। तो यहाँ पर याद रखिए ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आप कोई इसमें आपको कन्फ्यूजन नहीं हो रहा होगा, विनियर ग्राफ्टिंग हम यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? विनियर ग्राफ्टिंग का यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न आता है तो वहाँ पर ये आता है इनार्चिंग के बारे में। अब यहाँ पर इनार्चिंग तो उसने दिया ही नहीं है ऑप्शन में, तो इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं कि पपीता की एक लिंगाश्री किस्मों हेतु बीज दर कितनी रखते हैं? सी डेट पूछा गया है किसके लिए? डायोसियस वेराइटीज़ के लिए, एक लिंगाश्री किस्मों के लिए। तो जल्दी से बताएंगे इसकी सीड रेट क्या होती है। 200 से 250 ग्राम पर हेक्टेयर, 1 केजी पर हेक्टेयर या फिर 100 से 150 ग्राम पर हेक्टेयर या फिर 400 से 500 ग्राम पर हेक्टेयर। जल्दी से बताइए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कॉमन सा क्वेश्चन है, I think आप बता दोगे इसका राइट आंसर भी। तो यहाँ पर याद रखिए अगर हम बात करेंगे एकलिंग सही तो इसकी जो सीड रेट हम रखते हैं 400 से 500 ग्राम पर हेक्टेयर रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि इसका रटिंग की क्रिया किस फल में की जाती है। जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या होगा कि स्कर्टिंग की क्रिया किस फल में की जाती है। ऑप्शंस आपके सामने है अंगूर, पपीता, आम या फिर केला। क्या होगा राइट आंसर इसका? आसानी से बता दीजिए। तो याद रखिए स्कर्टिंग अगर हम बात करेंगे तो ये क्रिया की जाती है आम में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा। इसके बाद में हमारी जो नेक्स्ट क्लास लगेगी उसमें हम सॉल्यूशन करेंगे। इसके बाद में याद रखिए आप जो कमेंट सेक्शन में बता रहे हो सर जी स्पेशल क्लास लीजिए, तो स्पेशल क्लास आपकी बिल्कुल लगेगी, लेकिन जो हमारा टारगेट है ट्वेंटी फाइव के, जो कि होने ही वाला है कुछ ही टाइम में, तो बस ट्वेंटी फाइव के जैसे ही होता है आपकी स्पेशल क्लास भी ऑर्गेनाइज कर दी जाएगी, ठीक है। तो जितना शेयर कर सकते हो फ्रेंड के साथ उतना शेयर कीजिए। जितने जल्दी हमारे ट्वेंटी फाइव के सब्सक्राइबर होंगे उतने ही जल्दी आपकी स्पेशल क्लास भी ऑर्गेनाइज कर दी जाएगी, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें आपको पूछा गया स्पेगनम घास प्रवर्धन की कौन सी विधि में प्रयुक्त होता है। क्या पूछा गया? स्पेगनम घास। तो यहाँ पर याद रखिए अगर हम बात करते हैं इसका जो प्रोपेजेशन किया जाता है ये किसके द्वारा किया जाता है, तो ये किया जाता है याद रखिए वायु दाब विधि के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? वायु दाब विधि के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो I think आपको क्लास पसंद आई होगी, आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जितना जल्दी टारगेट कीजिए, आपका भी इसमें बेनिफिट है, मेरा भी इसमें बेनिफिट है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कीजिए। अगर वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के साथ साथ मिलते रहे, ठीक है। तो चलिए मिलता है नेक्स्ट क्लास के साथ, जब तक के लिए अच्छे से पढ़िए, अच्छे से रहिए।